अलो फ्रेंट्स, डबलो इस क्यूब टेक के चनल पर मैं सुरेंदर आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं फ्रेंट्स, आज पाइथन को यूज करते हैं हम लोग देखने वाले कुछ अलग टाइप के पैटन्स को तो फ्रेंट्स, आज का जो मेरा पहला पैटन है वो आप देख सकते हैं स्क्रीन के उपर मुझे क्या करना है, प्रेंट करना है 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 और 1, 2, 3, 4, 5 तो फ्रेंट्स, इस ताइप के पैटन को हम लोग पाइथन में किस तरीकी से बनाएंगे उसके लिए हमें कुछ पहले उसके लॉजिक्स के बारे में बात करना है फ्रेंट्स, लॉजिक इसका क्या है वो हम लोग एक बहुत पहले डिस्कस करते हैं तो फ्रेंट्स, अगर आप देखे हैं इसको, तो यह आपके पास जो टोटल 5 रोज हैं और साथ में उसके अंदर कर आप देखें, तो लाश्ट अली रो के अंदर जब आप जाकर कर देखेंगे, तो वहाँ आपको फाइफ कॉलम्स भी देखने को मिलेंगे, तो मैं कह सकता हूं कि सबसे पहले जो आपके पास है वो रो नंबर वन है, इसके बाद में row number two, row number three, row number four and row number five इसी तरीके से आप देख सकते हैं यहां पर जो columns हैं जैसे हर row के अंदर first column में print होता है one ठीक है, अब उसके बाद में हमने जैसे first row के अंदर केवल one के बाद हमें कुछ नहीं करना है तो हम कह सकते है first row में first तक चला फिर second row में आएंगे तो आप 1 से कहां से start हो रहे हैं 1 से कहां तक जा रहे हैं 2 times पर friends ऐसी जब आप next row के अंतर आएंगे तो आप देखेंगे कि 1 से शुरू हो कि कहां तक जा रहा है row number 3 है इसलिए 3 तक जा रहा है friends ऐसी row number 4 में हम लोग 1 से 4 तक जाने वाले हैं और row number 5 में हम लोग 1 से 5 times तक जाने वाले हैं तो friends इस तरीके से हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो आपके columns हैं वो depend किसके उपर हो रहे हैं row के उपर तो friends हमको यहाँ पर क्या करना है row की value को और column की value को समझना है अब देखें row की value कहां से कहां तक है 1 से कह सकते हैं हम लोग कहां तक 5 times तक column कहां से शुरू होता है हमेशा 1 से शुरू होता है खदम कहां होता है तो वो depend करता है आपकी row के उपर मतलब कह सकते है 1 से 1 तक 1 से 2, 1 से 3, 1 से 4, 1 से 5 तो हम लोग कह सकते हैं कि 1 से ये 8 times तक जाने वाला है तो friends इस type के pattern को बनाने के लिए हमें यहाँ पर row और column दो अलग-अलग variables आई है जिसको हम लोग use करने वाले है loop के लिए ठीकि अब loop क्या होता है आप जानते हैं क्योंकि कुछ statement आपको बार-बार print करना है assume कर सकता है 1,2,3,4,5 मेरे पास कोई variable है suppose c जिसमें मैं columns की values को set करता हूँ like column को 1 रखता हूँ फिर column को increase करता हूँ 2,3,4,5 इस type से हम आगे बढ़ते हैं तो friends मैं क्या कर रहा हूँ column की value को print करता हूँ कभी 1 उसके बाद मुसको increase करके 2 उसके बाद में 3 उसके बाद में 4 और उसके बाद में 5 को set करता हूँ तो friends आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो column है वो 1,2,3,4,5 को print कर सकता है ठीके बट यह चलेगा कहा देख रो के according तो row नाम की variable चल जोगी वो कहा है वो भी एक से 5 तक चल रही है ठीके 1,2,5 rows चल रहा है और columns जो है आपका वो 1 से 8 times तक चलता जाएगा मिस रो के according चलता जा तो देखते है friends इस type के pattern को कैसे बनाएंगे उसके लिए friends में जो क्या करना होगा ideally start करना होगा एक editor होता है आप जानते है ideally उसको जब आप start करते है like python का जो default है आपके पास editor है वो मैंने अपने computer system में install कर रखा है मैंने सिफ ideally को start किया है जैसी friends आप ideally पर आते हैं आप देख उसको print कर देगा जैसे hello world तो यहां क्या है कि हमारा program save नहीं है बस आपने जो statement type किया है वो statement execute हो गया और आपको सामने show कर दिया in case अगर आपने कहीं कुछ लिखा like मैं यहां पर जैसे c की programming करते हैं आप जानते हैं वहां print की जगे print f लिखते हैं c में और मैं यहां पर जाकर python shell है जहां हमने कहीं कुछ error create करिए तो इस जगे पर आप अपना जो है कह सकते हैं कि command type कर सकते हैं यहीं पर जो है आपकी error को भी चेक कर लेता है और साथ में आपकी जो भी execution है जो आपने statement आपने जो जिसके according डाल रखाए आपने जो भी अपना program बनाया उसके according उसका output भी आपको यहीं मिल जाता है लेकिन आपका जो program में वो save नहीं होता तो friends अगर आप चाते हैं कि आपका code जो है वो future के लिए save होता क्या बाद में कभी और उसको use कर सके या उसी program को कभी modify कर सके तो उसके लिए friends आपको क्या करना पड़ेगा आपको अपने program को save करने के लिए program क एक file बनानी पड़ेगी तो friends आप क्या करेंगे file menu पर जाकर के click करेंगे आप देख सकते हैं file के अंदर सबसे पहला option ही क्या मिल रहा आपको new file तो friends जैसी मैं इस पर जाकर के click करूँगा आप देखेंगे एक blank file आपके सामने आ चुकी और इसके अंदर आपको कुछ काम करना है तो friends इसमें आप क्या काम करेंगे इसमें मुझे क्या करना होगा friends यहां पर एक variable मुझे set करने होगी like मैं assume कर सकता हूँ एक n नाम की variable है ठीके n equals to हो सकता है आप यहां पर 5 set करना चाहते हैं अगर आपको 1,2,3,4,5 चलाना जैसा कि हमारा output का अगर friends आप यहां पर चाहते n equals to 5 लिख देता हूँ इसके बाद में friends मुझे यहां पर क्या काम करना है तो मुझे simple सा काम है मुझे output ही चाहिए सिधा print चाहिए कहां से कहां तेक चाहिए 1,2,1,2,3,1,2,3,4 और 1,2,3,4,5 ठीके तो इस type के pattern को बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा सीधे ही loop सकता है तो friends यहां पर करना क्या है मुझे जाकर के लिखना है बस for एक loop होता है आप जानते हैं friends मैं लिखता हूँ for r in range ठीके r in range बस मुझे यह लिखना है ठीके r की जो value है आया क्या सकते है r की जो variable है वो इस range के अंदर से एक एक करके value आएगी like friends मैं चाहता हूँ 1,2,3,4 तो friends मुझे start कहां से करना है यहां पर 1 से करना है इसलिए मैंने क्या लिखा 1 से खतम कहां तक करना है आप जानते हैं 5 तक खतम करना है क्यों कि 1,2,3,4,5 हम लोग लेने वाले तो friends यहां आपको 5 नहीं लिखना है यहां तो आप लिख सकते है 5 प्लस 1 अब यह हमेशा क्या र लिखना पड़ेगा अच्छा यहां पर देखे यह पॉरलूप का काम शुरू हो गया मतलब यहां पर क्या होगा जो आपका 1 है वहां से शुरू होगा आज में 1 आएगा उसके बाद में 2,3,4 और जैसे 5 होगा 5 तक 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 तो जाएगा और जैसे 6 हो जाएगा तो कह प्रिंट करवाना है अब प्रिंट क्या करेंगे 1,2,3,4,5 तो रोज चल रहीती वो रो के लिए अपने लूप बना दिया अब हमें क्या करना है उस पर्टिकुलर रो में कभी 1, कभी 1,2,3,1,2,3,4,1,2,3,4,5 प्रिंट करना है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा आप चाहें जो लिख सकते हैं आप कहीं और भी प्रोग्राम देखेंगे तो कहीं आपको शायद xy मिल जाएगा कहीं ij मिल जाएगा कहीं rc मिल जाएगा या और भी कुछ नाम अगर आप रखना चाहें तो रख सकते हैं तो मैं यह रख देता हूं for c in range बस आपको यह रख कहा तक जाना है जैसे कि अगर मेरे पास 5 अगर रो है तो मुझे लाश जो है 5 ने 6 तक जाना है कि प्रिंट तो 5 तक करेगा 6 पे मेरा यह लूप जो है वो फॉल्स हो जाएगा और हम यह लूप से बाहर निकल जाओंगा तो इस तरीके से मैंने एक और यहां पर क्या कर लिय अब इसके अंदर मुझे क्या करना है तो प्रिंट करने के लिए क्या है आप जानते हैं एक प्रिंट फंक्शन होता है और प्रिंट फंक्शन के अंदर आपको कोई वैल्यू प्रिंट करनी है अब किसकी वैल्यू आप प्रिंट करने वाले तो फ्रिंट मैं यहां पर जाके के बाद new line आनल तो ठीक था लेकिन अगर आप चाहते है वन उसके बाद तू लिखना या वन तू तू त्री लिखना तो यह क्या करेगा न्यू लाइन में लिखतेगा तो यह तो गलत है तो हम लोग चाहते हैं कि वन के बाद में new line नहीं आए ठीक है तो इसके लिए न्यू लाइन के लिए ठीक है तो मैं लिख रहा हूँ एंड इक्विल्स टू ब्लैंक मतलब आपको न्यू लाइन नहीं क्रियेट करने तो इस तरीके से जो है प्रिंट फंक्शन अपना काम करेगा और यह जो है वो प्रिंट कर देगा वान वन टू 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 हो को इस तरीके से चोह है वह मेरे पास एक छोटे से कोड के अंदर में अपने बनालिया है बस मुझे क्या करना है अपनी file को एक बार save करना है जैसी friends मैं इस file को save करने के लिए जाऊंगा यह मुझसे नाम पुछेगा मैं एक particular location में जाकर के अपनी file का नाम दे देता हूँ आप कुछ भी नाम दे सकते हैं लाइक मैं यह 43.py लिख देता हूँ आपको पता होगा कि जो python की files होती है या python के जो programs होते हैं उसका एक extension है वो आपके पास dot py होता है तो friends इस तरीके से जो है वो मैं PRG 43 नाम रख रहा हूँ क्योंकि मैंने और भी बहुत सारे program बना लिए तो मैं उसको एक list wise रख लेता हूँ जैसे आप देख पा रहे होंगे PRG 123 ऐसे मैं नाम देता हूँ आप अपने according कुछ भी नाम दे सकते हैं नाम में कोई issue नहीं है बट आपको यहाँ याद रखना है कि dot के मलब जो file के नाम के बाद में जब आप dot लगाएंगे तो आपको क्या लिखना पड़े का dot py अगर आपने dot py नहीं लिखा है तो friends यह आपकी text file बन जाएगी जो execute नहीं होगी ठीके तो python में आपका code execute करवाने के लिए या run करवाने के लिए आपकी file का extension जो है वो dot py होना जरूरी है तो friends इस तरीके से मेरा जो program है वो save हो चुका है means जैसी मैं यहाँ पर save button पे click कर दूँगा मेरा program save हो चुका है आप देख सकते है यहाँ उपर मेरा file का नाम आ चुका है prg43.py अब मुझे क्या करना है आपने इस code को execute करना है तो friends run करने के लिए आप run में जा सकते है run module पे click कर सकते है module के दे, script के दे, program के दे या file के दे, सब एक ही बात है आप यहाँ पर run module कर सकते है f5 key को use करते है यह आप shortcut भी use कर सकते है f5 जैसी friends मैं f5 key को press करूँगा यह आपका code execute होना शुरू हो जाएगा अब आप जानते हैं कि python interpreter based programming language है तो यह क्या करेगा n equals to 5 जो आपने लिखा है first statement उसको पहले check करेगा इसमें कोई error है कि अगर error हुई तो error show कर देगा otherwise वो क्या करेगा next row में आएगा next row में blank है third row में आएगा for r in range अगर यहां कई कुछ mistake है तो वो यहां show करेगा otherwise इस line को execute करेगा फिर next line में next line में ऐसे करके यह एक-एक line को जो है वो interpret करता है या कह सकते है interpreter का काम इस तरीकिका होता है जो क्या करता है एक-एक line को पहले check करता है अगर वो line error free है तो उस code को वो execute करता या run करता है तो इस type से friends मेरा program complete हो चुका है in case अगर error हुई तो error show कर देगा otherwise वो क्या करेगा मेरे program को run कर देगा तो आप देख सकते है screen के उपर क्यों कि वो पहले हमने जब code लिखा था इस program के starting में वो आपको error show कर रहा है लेकिन इसके बाद अगर आप देखेंगे तो क्या दिख रहा है आपको हीदी start जब मैंने किया इस file को 43.py को देख सकते है 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 तो friends इस type से जो है हमने आज एक और अलग tap के pattern को discuss किया ऐसी friends आगे की वीडियोज में भी मैं कुछ अलग-अलग tap के patterns को आपके साथ discuss करने वाला हूँ तब तक के लिए आप मेरे साथ बने रही है जिनने वाल